Good morning students, I am Sannita Malura, 4 class nursery. I will teach you subject Hindi. Dear students, आज आप पड़ेंगे कौसे गौतर. आज मैं आपको एक साथ इनको सिखाऊंगी. आज तक मैंने आपको इनकी अक्षर बता रहा है. आज आप इनको एक साथ बढ़ना देखना सीखेंगी. देखो बच्चों, सबसे पहले आपने, आपको मैंने कौ बता रहा है. आपने सबसे पहले क्या लिखना है? कौ. पहले आपने इस तरह से लाइन खुजनी है. उसके बाद आपने लिखना है. कौ. क्या है ये? कौ. फिर आप लिखेंगे कौ. इस बाद आपने इस तरह से लाइन खीचनी है. और आप इसको इसको इस तरह से मोरेंगे, मेंने के लाइन खीचेंगे. और इसको बनाएंगे खौ. और आपने इसको इहां पर चल्च करना है. आपने में नहीं छोड़ना है. गौ, खौ, गौ. क्या है? गौ. गौ. गौ के बाद क्या आता है? गौ. क्या आता है? गौ. गौ से? घड़ी. आपको मैंने पढ़ाया है न? और गौ क्या होता है? खाली. गौ, खाली. इस तरह से आप इसको एकी लाइन में लिखेंगे. आज तक आपने इंको अलग-अलग एक एक अप्छा लिखा है. आज आप इंको एक साथ लिखेंगे. और अपने मुह से उजारा कट है दिगे. गौरुब जुमें साथ बुलेंगे. कहसे कमेंटर. खासे खर्गोष. क्या है? खासे खर्गोष. और यह है आपका गहसे गमला. यह है आपका गहसे गंड़. गाँ से घर और गाँ खाली इस तरह से आप अपनी नाप्बुक में अच्छी से राइन में लिखें दो फिर से बोले काँ, काँ से कबोलतर खाँ, काँ से खरुश गाँ से गमला, गाँ से घरी और गाँ खाली फिर आप एक लाइन छोड़ेंगे, अपनी नाप्बुक पे आप इसी तरह से लाइन छोड़ेंगे यहाँ पे तो मैं आपको यह दिखा रही हूं, कि मैं आपको एक लाइन छोड़ा रही हूं लेकिन आपनी अपनी नाप्बुक पे तिन तिन लाइन छोड़ेंगे लिखना है जिस तरह से मैं आपको पेडिया दिस्टिंग फिर आपके लिखना है यापे गोँ खोसें खरगोश गोसें गमला अभासें आपडी कॉफयें लह भी बुटार और गौंखाली क्या है गौंखाली अब आप इसको जब लिखेंगे उसके बाद आप इसको एक साथ पढ़ेंगे बनो का खा गा घा गं का खा गा घा गं अपनी फिंगा लगा लगा के आप इसको लगन करेंगे का खा गा घा गं इसके आप फढ़ते एक अप्छनों के पहचान हो जड़ेंगे कि हमारा कौ है कौ से होता है कब होता है यह हमारा खौ है खौ से खरकुष और गं से गंला घा से घड़ी और गं खाले इस तरह से आप इसको फाइप टाइम पे लर्ण करेंगे और इसको आप अपनी फियर वनी नाप भूब में अच्छी सी राटें में लिखेंगे और उसके बाद आप अपनी रफ कोपी पर इसकी टैटिस करते रहेंगे ओके, थेंक्यू